साथियों नमस्कार दोस्तों, आज अपन यहाँ बात करेंगे कि भाई रात्रि को किन जिलों का बिल पास हुआ है और किन जिलों का पेमेंट आया है। प्लस में कि अभी तक जो 50 प्रतिशत ही जनवरी माह का बिल पास हुआ है, इसका रीजन क्या है, तो बाकी साथियों का होगा या नहीं होगा। उसके बाद हेड ऑफिस का बड़ा आदेश, इनका बिल पास होगा, ठीक है ना, वो भी मैं आपको बताऊंगा जो मैं कल जयपुर गया था, ठीक है। उसके बाद साथियों जो भी पूरी अपडेट है intrsip से संबंधित है उस पर अपन यहाँ डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो साथियों आगे बढ़े उससे पहले छोटा सा निवेदन साथियों मैं आपसे करना चाहूँगा कि आपको berojgari Bhatta की सटीक जानकारी सबसे पहले सबसे आगे पाने के लिए यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और घंटी वाले बटन को मेरे दोस्तों जरूर दबा देना, ठीक है। अब साथियों बात कर लेते हैं सबसे पहले, ठीक है, पचास प्रतिशत का जनवरी बिल पास हुआ है, इसका रीजन क्या है। देखो साथियों मैं आपको बताना चाहूँगा, ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि, कि कोई भी जिला होता है तो उसका बिल पास होता है, तो कहने का मतलब बहुत ही कम कैंडिडेटों का बिल पास किया जाता है। देखो इसका रीजन मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि साथियों देखो, जो रोजगार कार्यालय ने एक आदेश जारी किया था कि जनवरी माह का बिल है वो सभी का पास होगा, लेकिन वो क्या कर रहा है कि भाई जिस जिसने intrsip ज्वाइन की है ना, तो उनकी जो लिस्ट है उसके पास पहुंच रही है, तो उनका तो वो पहले बिल पास कर रहा है। वैसे बिल आप सभी का पास होगा, टेंशन ना लेना। लेकिन उसके बाद जो जिन साथियों को intrsip डिपार्टमेंट नहीं मिला था तो उनके बिल में थोड़ी देरी हो रही है, ठीक है। तो जो साथी ये कह रहे थे कि सर हमारे ज़िले का हो चुका है लेकिन हमारा नहीं हुआ है, तो आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। जनवरी का भत्ता मेरे दोस्तों आपको सभी को ही मिलेगा, क्योंकि मैं कल जयपुर हेड ऑफिस गया था तो मेरे जैसे बातचीत हुई है मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। उसके बाद साथियों अब अपन यहाँ बात कर लेते हैं हेड ऑफिस का बड़ा आदेश, इनका बिल पास होगा। देखो भाई ये एक, एक लगभग सात या आठ दिन पहले भी एक न्यूज़ आई थी कि जनवरी का भत्ता है वो बेरोजगारों को सभी का मिलेगा। बस शर्त ये है आपका फॉर्म या तो अप्रूव होना चाहिए या फिर आप पहले berojgari Bhatta ले रहे थे, ठीक है। यानी मान लो कि भाई आपका दिसंबर तक आपकी चौदह किस्त आ चुकी है और एक जनवरी से क्या लागू हो जाती है, intrsip लागू हो जाती है। और मान लो आपको जनवरी माह में intrsip डिपार्टमेंट नहीं मिलता है तो आप सभी को घर बैठे ही berojgari Bhatta दे दिया जाए, क्योंकि डिपार्टमेंट ने कहा है कि ये जो मिस्टेक है ये छात्रों की नहीं है, क्योंकि ये जिम्मेदारी किसकी बनती है, डिपार्टमेंट की मिलती है कि भाई वो आपको जल्दी से जल्दी intrsip ज्वाइन कराए। लेकिन प्लस में साथियों एक बात ध्यान रखना, यदि आप berojgari Bhatta ले रहे हैं और आप श्रम कार्ड बनवाते हैं तो कहीं ना कहीं आपको भविष्य में इसका नुकसान उठाना पड़ सकता है, ठीक है। तो आप श्रम कार्ड अभी ना बनवाएं प्लीज़, जब तक आपको berojgari Bhatta मिल रहा है, ठीक है। और जो berojgari Bhatta किन साथियों का बंद किया जा रहा है, जो काफ़ी मात्रा में काफ़ी साथियों को कर दिया गया, मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा। देखो दोस्तों, जो intrsip करने के लिए नहीं जा रहे हैं, जिनको डिपार्टमेंट मिल चुका है, यदि आप पंद्रह या सोलह दिन के बाद intrsip करने के लिए जाते हैं तो फिर आपका जो berojgari Bhatta है साथियों वो स्टॉप कर दिया जाता है। ये नियम में स्पष्ट तौर पे लिखा हुआ है। तो क्योंकि काफ़ी साथियों ने जो कमेंट्स किया कि सर हमारा भत्ता बंद कर दिया गया है, ठीक है, तो इसका रीज़न यही है, है ना, और कोई रीज़न नहीं हो सकता। तो आप ऐसी लापरवाही ना करें। और यदि मान लो भाई आपको डिपार्टमेंट दूर मिला है तो आप रिक्वेस्ट करें अपने डिपार्टमेंट से और जिला रोजगार कार्यालय से, तो आपके डिपार्टमेंट को पास कर देगा, ठीक है। इसमें ज़्यादा कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, बस ये है एक बार तो आपको भागदौड़ करनी ही पड़ेगी ना। अब साथियों अगला बिंदु अपन बात कर लेते हैं कि भाई कल जो बिल पास हुआ है और पेमेंट आया। देखो साथियों मैं आपको बताना चाहूँगा अब तक बारह जिलों का क्या है बिल पास हो चुका है, जिसमें कल करौली का हुआ है, उसके बाद हनुमानगढ़ का हुआ है, ठीक है, उसके बाद कोटा का भी हुआ है, दौसा, अलवर, भरतपुर, बीकानेर, इसके बाद टोंक, डूंगरपुर, धौलपुर, ऐसे ज़िले हैं जिनका कल बिल पास कर दिया गया है। उसका वीडियो मैंने कल आपको बता दिया था। जो पेमेंट आया था साथियों कल, वो जिला था कौन सा आपका, ये धौलपुर था, ऐसे ही था ना, उसका कल पेमेंट डाल दिया गया था, ठीक है। और उसके बाद साथियों बात कर लेते हैं जिन साथियों का नहीं आया है तो आपको एक सौ इक्यासी पर शिकायत करवा देनी है। ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कोई भी जिला होता है तो उसका पेमेंट और बिल पास होने में थोड़ा टाइम लगता है। जैसे मान लो बीकानेर जिला है ना, तो यदि मान लो उसका बिल पास होगा तो उसका मतलब ये नहीं है कि उसी एक दिन में पूरे बीकानेर का बिल पास हो जाएगा, नहीं। जैसे मान लो किसी में छः तहसील है तो पहले तीन तहसील का हो जाएगा, फिर बाकी बची हुई तीन है तो उसके बाद दो का हो जाएगा, फिर एक का हो जाएगा, ठीक है। यानी बिल है वो अलग-अलग टाइम में, यानी कहने का मतलब सभी का एक साथ पास नहीं होता है और सभी का पेमेंट एक साथ नहीं आता है। तो आप यह ना सोचें हमारे ज़िले का हो गया तो हमारा नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये कुछ जानकारी थी, लेकिन प्लस में ज्वाइनिंग लेटर को अपलोड ज़रूर करें, intrsip प्रमाण पत्र को अपलोड ज़रूर करें, ताकि आपका आने वाला भत्ता फरवरी का आपको मिल सके, ठीक है। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें मेरे दोस्तों, ताकि यहाँ पर सटीक जानकारी आपको मिलती रहे। धन्यवाद।